हेलो एवरीवन, ग्रीटिंग्स डियर, कैसे हैं बेटा आप सब? I hope you are all is well. Hello everyone, greetings dear, कैसे हैं बेटा आप सब? I hope you are all is well. तो बेटा आपकी वर्कशीट आ गई है, ये directorate of education GNCT of Delhi की वर्कशीट नंबर है बेटा आपकी ट्वेल्व, यानी कि शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की वर्कशीट नंबर ट्वेल्व है। ये कक्षा आठ की जो है गणित की वर्कशीट है। विद्यार्थी को अपना नाम लिखना है, यहाँ अपने कक्षा अध्यापक का नाम लिखना है। ये वर्कशीट जो है पाँच नवंबर 2020 की वर्कशीट है। तो चलिए पढ़ते हैं, देखते हैं वर्कशीट में दिया क्या गया है। आज का जो हमारा जो टॉपिक है वो है रैखिक रूप में बदले जाने वाले समीकरण, यानी कि रैखिक रूप में हम जो है समीकरण कैसे बदलते हैं, बदले जाने वाले समीकरण। प्रिय विद्यार्थियों, हमने पिछले वर्कशीट में रैखिक समीकरण के बारे में पढ़ा। किसमें पढ़ा था बेटा? हमने पिछले वर्कशीट में रैखिक समीकरण के बारे में पढ़ा था और जाना कि इसे कैसे हल किया जाता है। लेकिन कुछ समीकरण ऐसे होते हैं जो रैखिक रूप में नहीं होते। क्या होते हैं बेटा? रैखिक रूप में नहीं होते, यानी कि रेखा में नहीं किए जाते। इस वर्कशीट में हम सीखेंगे कि उसे रैखिक रूप में कैसे लाया जा सकता है और कैसे हल किया जा सकता है। देखिए कैसे, इस सारणी को गौर से देखिए, रैखिक रूप में समीकरण और समीकरण जो रैखिक रूप में नहीं है। देखिए ये तो किसमें है? रैखिक रूप में है, और ये किसमें है? समीकरण रैखिक रूप में नहीं है। तो ऐसे जो समीकरण आते हैं वो क्या होते हैं बेटा? रैखिक रूप में होते हैं, और ऐसे जो समीकरण होते हैं वो रैखिक रूप में नहीं होते, वो हमें बनाने पड़ते हैं। तो क्या आप रैखिक और अरैखिक समीकरण के बीच में अंतर पता करेंगे? तो चलिए पढ़ते हैं। प्रश्न नंबर एक है हमारा कि x जमा सात बटे x जमा दो बराबर होते हैं तीन बटा चार, समीकरण को हल करें। उत्तर x जमा सात बटे x जमा दो बराबर है तीन बटा चार। तो इसको कैसे करेंगे हम बेटा? इसको जो है हम क्या करेंगे, हमें जो है ये जो समीकरण होते हैं वो रैखिक रूप में होते हैं और ये वाले जो समीकरण होते हैं वो रैखिक रूप में नहीं होते। तो हम इन्हें जो हल करने के लिए क्या करेंगे, इनको आपस में जो है गुना कर देंगे। तो कैसे, देखिए x जमा सात है और जो है x जमा बटे x जमा दो है, तो इसको जो है इससे गुना करेंगे, इससे को इससे, वज्र गुना बोलते हैं बेटा इसको, यानी कि कांटे वाली गुना। तो कैसे करेंगे, देखिए सबसे पहले हम करते हैं, लेते हैं इसको, क्योंकि ये ऊपर वाला लेना है, चार इसको ब्रैकेट में ले लेते हैं। क्या हो जाएगा बेटा, ये इससे गुना हो जाएगा। देखिए कैसे, चार को बाहर रखेंगे, ब्रैकेट x जमा सेवन बराबर है तीन गुना x जमा टू। यहाँ पर हम गुना का निशान भी लगा सकते हैं, लेकिन अगली बार जब हम ब्रैकेट को हटाएंगे तब भी हम लगा सकते हैं। तो देखिए कैसे होगा ये, इसको चार को जब x से गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, चार एक्स जमा ये क्या क्या हो जाएगा बेटा, चार गुणा सात बराबर है, यानी कि इसको जब इससे गुणा करेंगे यहाँ क्या आ जाएगा, आप चाहें तो यहाँ पर जो है बेटा सीधा अट्ठाईस भी लिख सकते हैं, लेकिन हम अगली लाइन में दिखाया गया है इसको। तो यहाँ पर क्या हो गया बेटा, सात चौक अट्ठाईस और फिर आता है बेटा सात, यहाँ ऐसे का ऐसे लिखा गया है क्योंकि चार एक्स गुणा सात। आगे है तीन एक्स जमा तीन गुणा दो, यानी कि तीन एक्स को एक्स से जो है गुणा किया और फिर क्या आ गया तीन गुना दो, तो आगे आएगा बेटा चार एक्स जमा अट्ठाईस तीन एक्स जमा छः। चार एक्स यानी कि एक्स एक्स के एक साइड ले आते हैं, चार एक्स माइनस तीन एक्स, क्योंकि ये किसका प्लस प्लस किसके हो जाते हैं बेटा, माइनस के हो जाते हैं, बराबर होते हैं छः, ये यानी कि छः प्लस का था और यहाँ पर ये प्लस का था तो क्या हो गया इधर आके माइनस का हो गया, तो x बराबर है घटा के बाईस, तो x का मान कितना हुआ बेटा माइनस बाईस। तो प्रश्न नंबर दो दिया गया है, एक संख्या जिसका सातवां भाग उनके आठवें भाग से एक अधिक है, तो संख्या ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर क्या करने पड़ेगा, हमें मानना पड़ेगा बेटा, माना की संख्या x, संख्या का सातवां भाग x बटे सेवन, संख्या का आठवां भाग x बटे एट, तो संख्या का सातवां भाग संख्या का आठवां भाग एक है। तो हमने यहाँ पढ़ा था ना कि एक संख्या दो, एक संख्या जिसका सातवां भाग उसके आठवें भाग से एक अधिक है, तो हम कैसे करेंगे, x बटे सेवन x बटे एट बराबर किसके हैं, क्योंकि ये किसके बराबर है, सातवां भाग संख्या आठवें भाग के एक के बराबर है, तो इसका क्या लेंगे हम, एलसीएम ले लेंगे। एलसीएम आठू सातू छप्पन, छप्पन हमारा हो गया नीचे एलसीएम, तो ये क्या सातू आठू आठ गुना एक्स आठ एक्स, आठू सातू सात गुना एक्स सात एक्स बराबर कितने हैं एक के, तो यहाँ पर क्या रह गया, एट में से सेवन गया वन ही रह गया, तो एक्स ही रह गया, एक्स बटे छप्पन बराबर है एक, तो एक्स बराबर है एक गुणा छप्पन, तो एक्स बराबर है छप्पन, तो अब इस संख्या क्या आएगी बेटा छप्पन। तो आगे है बेटा जांच करनी है हमें, अब x के मान का जांच कीजिए। कैसे जांच करेंगे, समीकरण का एल एच एस भाग लेंगे और तथा उसमें x का मान रखने पर देखिए x जमा सेवन बटे x जमा टू ये इसका है बेटा, और बराबर होते हैं माइनस बाईस जमा सात बटे माइनस बाईस जमा दो, तो ये कितना आएगा, बाईस में से सात गए कितना रह गया पंद्रह, और बाईस में से दो गए कितना रह गया बीस माइनस के, तो ये इसको कट जाएगा यहाँ से, पाँच तीन पंद्रह और पाँच चौका बीस, तो तीन बटे चार जो है इसका वो यहाँ पर देखिए हमने तीन बटे चार से ही ये इसके बराबर था ना, तो ये आ गया हमारा लास्ट में भी क्या आ गया हमारा तीन बटे चार। तो सबसे पहले इन प्रश्नों को हल करते हैं बेटा, कुछ प्रश्न उत्तर दिए गए हैं। सबसे पहले दो एक्स जमा तीन बटे चार एक्स माइनस पाँच बराबर होते हैं तीन बटा सात के। तो कैसे करेंगे हम, देखिए इनका एलसीएम ले लेंगे हम सबसे पहले तो, नहीं इसमें एलसीएम नहीं लेना है, हम इनको आपस में गुना करेंगे। तो देखिए ये आमने सामने की गुना होती है, इसको ऐसे कर देंगे और इसको कर देंगे ऐसे। तो देखिए ये हो गया सात को बाहर रखेंगे, यानी कि इसको गुना करेंगे जब पहले हम जो है इसको समीकरण में लगा देते हैं। सात दो एक्स जमा तीन बराबर तीन चार एक्स माइनस पाँच। तो यह हो गई बेटा सात दूनी चौदह, इसको गुणा किया इससे सात दूनी चौदह एक्स जमा सात, सात तिया इक्कीस बराबर है तीन चौक बारह एक्स माइनस पाँच तिये पंद्रह। चौदह एक्स माइनस बारह एक्स यानी कि एक्स एक्स के एक साइड ले आते हैं हम, ये वाला इस साइड ले आएंगे, ये वाला यहाँ चला जाएगा। तो चौदह एक्स माइनस बारह एक्स बराबर है बेटा माइनस के पंद्रह तो यहाँ पर है ही, जमा का क्या प्लस का साइन क्या हो जाएगा, माइनस का हो जाएगा। तो यहाँ पर चौदह में से बारह गए कितने गए दो, और यहाँ से जो है ये इनको प्लस माइनस माइनस क्या हो जाता है बेटा, प्लस हो जाता है। तो ये कितने हो जाएंगे छत्तीस, एक्स बराबर है माइनस छत्तीस बटे दो, ये कट जाएंगे बेटा दो से, तो ये अठारह आ जाएगा, एक्स बराबर है माइनस के अठारह। तो आप ऐसे कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है बेटा हमारा पाँच एक्स माइनस चार बटे तीन एक्स जमा सात बराबर है एक बटा दो के। तो इसको कैसे करेंगे हम, देखिए बेटा इसको यही करेंगे, आपस में ही जो है गुना करेंगे। तो ये आ जाएगा बेटा दो बाहर पाँच एक्स माइनस चार, एक बाहर तीन एक्स जमा सात, इसको आप गुना करेंगे तो आ जाएगा बेटा पाँच दूनी दस एक्स माइनस चार दूनी आठ, और यहाँ पर एक तिया तीन एक्स, एक सत्ते सात, एक्स एक्स के एक साइड ले आएंगे हम, दस एक्स माइनस तीन एक्स बराबर है, ये प्लस का है यहाँ पर सेवन, ये माइनस का हो जाएगा है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा बेटा प्लस का हो जाएगा। तो ये कितना हो जाएगा दस में से तीन गए सात और आठ और सात पंद्रह, तो एक्स बराबर है पंद्रह बटे सात। तो ये आ जाएगा हमारा आंसर। अगला है बेटा y बटे y जमा तीन बराबर है सात बटे आठ के। तो यहाँ पर भी हम ऐसे ही करेंगे, इसको ऐसे और इसको ऐसे। तो आठ वाई बराबर है सात वाई जमा तीन, तो इनको हम आपस में गुना कर देंगे, आठ वाई हो जाएगा और सात वाई जमा सात या इक्कीस, तो वाई वाई के एक साइड ले आएंगे, आठ वाई माइनस सात वाई बराबर है इक्कीस के, तो एक आठ में से सात गया एक, एक वाई बराबर है इक्कीस के, तो इसका आंसर आ जाएगा बेटा इक्कीस।
तो आगे है बेटा जेड जमा चार बटे जेड बराबर है किसके, पाँच के। तो यहाँ पर आ जाएगा बेटा जेड जमा चार, वही आपस में यहाँ पर इसके बटे हम एक मान लेंगे तो ये आपस में ऐसे हो जाएंगे गुना। तो जेड जमा चार यानी कि एक ही है यहाँ पर, तो यहाँ पर हम जेड जमा चार बराबर है जेड गुणा पाँच के। तो जेड जमा चार बराबर है पाँच जेड, तो जेड बराबर है जेड माइनस, ये जेड वाला यहाँ से जेड जेड के एक साइड आ जाएंगे और सिंपल वाले एक साइड आ जाएंगे, तो जेड माइनस फाइव जेड बराबर है माइनस फोर, यानी कि प्लस का है तो यहाँ पर किसका आ जाएगा, माइनस का आ जाएगा। आगे है बेटा ये है माइनस के फोर जेड रह गए बराबर है किसके, माइनस के फोर। आगे है बेटा जेड बराबर है माइनस फोर बटे फोर, तो जेड बराबर है ये आपस में कट जाएंगे तो कितना रह जाएगा एक, कितना रह जाएगा जेड बराबर है एक के। आगे है बेटा कि जो है क्या था कि एक संख्या का दो बटे तीन भाग मूल संख्या से तीस कम है तो संख्या ज्ञात कीजिए। तो इसमें क्या करना पड़ेगा बेटा, हमें संख्या को मानना पड़ेगा कि माना संख्या x किसके बराबर है दो बटे तीन, किसके थे बेटा, एक संख्या का दो बटे तीन भाग मूल संख्या से तीस कम है। तो यहाँ पर क्या होगा बेटा, दो बटे तीन एक्स बराबर है एक्स माइनस तीस, तो दो बटे तीन एक्स ये इधर आ जाएगा एक्स एक्स के एक्स माइनस एक्स बराबर है माइनस तीन। तो इसका क्या लेंगे हम, एलसीएम ले लेंगे। एलसीएम कितना आया तीन, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, यानी कि दो एक्स माइनस तीन एक्स बराबर है कितने के, माइनस तीस के। तो आगे है बेटा जो है दो एक्स माइनस तीन एक्स बराबर है तीस गुणा तीन। आगे है बेटा कि जो है दो एक्स माइनस तीन, ये तो यहाँ पर हो गया, एक्स एक्स के एक साइड आ गए थे, इसमें से बच गया दो में से तीन गया एक, माइनस का एक एक्स बराबर है बेटा तीस गुना तीन माइनस तीस गुना तीन, तो कितना हो जाएगा ये नब्बे हो जाएगा। एक्स बराबर है नब्बे बटे एक, तो माइनस से माइनस कट गया तो ये कितना रह गया, अगर एक से हम जो नब्बे को भाग देंगे कितना आएगा, नब्बे ही आएगा, तो कितना हो गया ये एक्स बराबर है नब्बे। तो ये हमारा आ गया आंसर। आगे है बेटा एक संख्या में से उसके छठे भाग को घटाने पर पच्चीस आता है तो संख्या ज्ञात कीजिए। तो इसमें भी क्या करना पड़ेगा हमें, इसमें भी मानना पड़ेगा। कैसे, देखिए माना संख्या y, y बराबर है y बटे छः। यहाँ पर आप कुछ भी मान सकते हैं बेटा, x y z कुछ भी मान सकते हैं कि y माइनस वाई बटे छः बराबर है कितने के, पच्चीस के। छः वाई माइनस वाई यानी कि इसका हम एलसीएम ले लेंगे बेटा, तो यहाँ कितना एलसीएम आएगा इसका छः ही आएगा। आप इसके बटे में चाहें तो एक भी कर सकते हैं। तो एक छः का छः, छः वाई माइनस छः कम छः यानी कि यहाँ पर आ जाएगा एक वाई बराबर कितने हैं पच्चीस के, तो पाँच वाई बराबर है पच्चीस गुना छः।
तो y बराबर है पच्चीस गुना छः बटे पाँच, पाँच से पाँच पंजे पच्चीस कट जाएगा तो कितना आ जाएगा, y बराबर है तीस। ये हमारा तीस जो है आंसर आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पर होती है हमारी वर्कशीट कंप्लीट बेटा। अगर आपको वर्कशीट अच्छी लगी तो please like share and subscribe करना ना भूलें। Thank you, thanks for watching.